Hello everyone, welcome back to LearnKaro classes. I am Anushka, your educator, and आज हम क्या करेंगे? आज हम करेंगे यहाँ पे 50 एमसीक्यू डेली प्रैक्टिस करते हैं, CUET से रिलेटेड है सारे के सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट। और जैसा कि बोला था कि आज जो क्वेश्चंस होंगे वो सारे के सारे डायग्राम बेस्ड होंगे, तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस से ले क्वेश्चंस यहाँ पर हैं। होप आपको अच्छे लगेंगे। सेशन को सभी लाइक कर देना और शेयर कर देना। Hello Ankit, good morning Saumya. Session को लाइक करेंगे और सभी शेयर करेंगे और अपने फ्रेंड्स को बुला लो। हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। तो काफी इजी क्वेश्चन है, आपको दिख रहा होगा क्लियर। आपको करेक्ट आंसर करना है इस क्वेश्चन का। यहाँ पर है क्वेश्चन हमारे पास, क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन क्या है? Refer to the given figures and select the correct option. यहाँ आपके पास डायग्राम है, आपको यहाँ करेक्ट ऑप्शन जो है सेलेक्ट करना है। ऑप्शन ए क्या दे रखा है इन्होंने? It is a type of parthenogenesis. B है it is a type of asexual reproduction. C दे रखा है the offsprings produce can also be called clones. And option D है यहाँ B and C both. Correct answer करिएगा क्वेश्चन नंबर वन का। Good morning Vikas, good morning Saumya, good morning Elon Musk. Hello everyone, session को सभी शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं। Good morning rocking game, very good morning. तो स्टार्ट कर दिया है भाई सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, करेक्ट आंसर करना शुरू कर दो। जितने भी प्रेजेंट हैं बता दो अपने फ्रेंड्स को भाई स्टार्ट कर चुके हैं हम सेशन और काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन सारे ही डायग्राम बेस्ड हैं, तो बता दो भाई, बुला लो उन्हें, उनका भी फायदा हो जाए और आपका भी बेनिफिट हो। बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो। यहाँ सबसे पहले करेक्ट आंसर किया था। Very good Ankit, Madhav, Elon Musk, Imtiaz, very good Mitali, Saumya, Lakshya, Vikas, Ali Khan, very good. बिल्कुल सही बोल रहे हो। अगर आप इस डायग्राम को देख रहे होंगे तो आपको क्या दिख रहा है, पेरेंट सेल से एक बर्ड ओरिजिनेट हो रही है। पेरेंट सेल पे एक बर्ड बन रही है जो आगे चल के अपने थोड़े टाइम बाद बर्ड जो है इस बॉडी से अलग हो जाएगी और एक नए ऑर्गेनिज्म में डेवलप हो जाएगी। तो यहाँ बात करें, बिल्कुल करेक्ट, ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का ही टाइप है। और दूसरा क्या दे रखा है, रिप्रोड्यू ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस कॉल्ड क्लोन्स। तो यहाँ जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से ऑफस्प्रिंग्स बनते हैं हम उन्हें क्या बोलते हैं, क्लोन्स भी बोलते हैं। बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल। नमस्ते के यार, फेवरेट स्टूडेंट आ चुका है, तो आंसर भी सारे अच्छे से करना। करेक्ट आंसर सभी ने दिया, वेरी गुड। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ ध्यान से आंसर करिएगा, डायग्राम को देख के आपको करेक्ट सीक्वेंस बताना है। होप आपको क्वेश्चन क्लियर होगा। करेक्ट सीक्वेंस बताना है आपको, ध्यान से देखना भाई।
यहाँ देखो, यहाँ वन, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ में से आपको बिल्कुल करेक्ट सीक्वेंस बताना है किस ऑर्डर में ये अरेंज होंगे। गुड मॉर्निंग रिया। चलिए भाई देख लो, यहाँ डायग्राम करेक्ट सीक्वेंस बता दो। यहाँ पे देख लेना पेरेंट बॉडी कौन सी होगी, कब आपको उसके साइज में चेंज नजर आ रहा है कि वो आगे जाके डिवीजन करेगी। करेक्ट आंसर करिएगा। गुड मॉर्निंग जितने भी प्रेजेंट है सेशन को लाइक कर दो, और बहुत कम बच्चे हैं, आपके कहने पे ही यहाँ डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं और आप लोगों की तरफ से कोई एफर्ट्स नहीं दिख रहा है यहाँ। करेक्ट आंसर कर दीजिए, ध्यान से देख लो, क्वेश्चन है आपके सामने, आराम से आंसर करना है, इजीली सेलेक्ट कर लो। यहाँ सबसे पहले आंसर किया है रिया ने। Good morning Aber, very good morning. ध्यान से आंसर करना, करेक्ट आंसर देखना। Correct answer A B C D में से कौन सा होगा? वेरी गुड, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो, बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हो। यहाँ देखें तो हम पेरेंट सेल किसे ले रहे हैं, थर्ड वाले को। इसके कंपैरिजन में अगर आप फिफ्थ वाले को देखोगे तो यहाँ आपको सेल ऑर्गेनेली का साइज बड़ा नजर आ रहा होगा। इस सेल ऑर्गेनेली के साइज बढ़ने के बाद क्या देखने को मिल रहा है कि डिवीजन जो है स्टार्ट हो गया। सबसे पहले न्यूक्लियस और उसके बाद साइटोप्लाज्म और लास्ट में जो सेल्स हैं वो बिल्कुल सेपरेट हो गई। बिल्कुल correct. Lakshya, Madhav, Anjali, Saumya, very good Prince, Ankit, Ber, Nikita Sahu, बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है मैक्सिमम बच्चों ने, बिल्कुल सही। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। बता दो भाई, डायरेक्ट एनसीईआरटी आपको आइडेंटिफाई करना है, identify the given vegetative propagule. तो यहाँ पे ये बल्ब है, रनर है, राइजोम है या फिर बल्बिल है। करेक्ट आंसर कौन सा है? Option A B C D में से ये डायग्राम जो है वो कौन सा वेजिटेटिव पार्ट जो है बता रहा है। यहाँ पे करेक्ट आंसर करेंगे सभी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, काफी इजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट एनसीईआरटी से है। जितने भी प्रेजेंट है भाई सेशन को लाइक कर दो, इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं और करेक्ट आंसर करेंगे यहाँ सभी। वेरी गुड, एक बच्चे का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। Good Prince, very good Ali, correct answer करना है। Very good Saumya, Shaili, Awasthi, Vikas, very good. Diagram में एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, बिल्कुल करेक्ट, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही जा रहे हैं। वेरी गुड आस्था, वेरी गुड, तो बिल्कुल सही बोल रहे हो रिया शर्मा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ ये रिप्रेजेंट कर रहा है बल्बिल को। डायग्राम किसका है? अगेव का दे रखा है इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। होप क्लियर हो क्वेश्चन, आपको आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे ए बी और सी क्या है। डायग्राम देख लो अच्छे से, माइक्रोस्पोरेंजियम है दे रखा है इन्होंने, मैच्योर एंथर का। बताओ भाई ए किसे बोलोगे?
बी क्या होगा और सी क्या होगा? ऑप्शन देख लो। ए को मिडिल लेयर बोल रहे हैं फर्स्ट वाले में, बी एंडोथीशियम है, सी है टपेटम। बी ए को बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर बी में, ए है यहाँ एंडोथीशियम, बी है यहाँ टपेटम, सी है middle layer. Option number C में है A endothecium, B middle layer, C है यहाँ टपेटम। डी की बात करें तो ए को टपेटम बोल रहे हैं, बी मिडिल लेयर है और सी एंडोथीशियम है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? जल्दी से क्वेश्चन नंबर फोर का correct answer, question number four का करेक्ट आंसर करेंगे। ए क्या है यहाँ, बी क्या है और सी क्या है। वेरी गुड, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल करेक्ट कर रहे हैं और सेशन को लाइक कर दो सभी भाई, इतने सारे प्रेजेंट है, सेशन को तो लाइक किया करो। वेरी गुड, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही जा रहे हो। तो यहाँ अगर हम ए की बात करें, ए किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? हमारा एंडोथीशियम को रिप्रेजेंट कर रहा है। बी है यहाँ मिडिल लेयर और सी की बात करें तो सी है यहाँ नरिशमेंट प्रोवाइड करने वाली लेयर यानी कि टपेटम। तो correct option option number C हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। आंसर करना है आपको the function of labelled X part. आपको बताना है ये जो एक्स पार्ट है, ये इसकी बात कर रहे हैं, ये क्या काम करता है, ये जो एक्स पार्ट है ये क्या काम करता है। ध्यान से देखना ऑप्शंस, फिर आंसर करेंगे आप। ऑप्शन क्या है, डेहिसेंस, मैकेनिकल, न्यूट्रिशन या प्रोटेक्शन। एक्स की बात कर रहे हैं, बताओ भाई स्पोरोजीनियस का ये डायग्राम दे रखा है इन्होंने, स्पोरोजीनियस टिश्यू की प्रोटेक्टिव लेयर क्या होगी यहाँ, उसका काम क्या है, फंक्शन पूछ रहे हैं ये। करेक्ट आंसर करेंगे सभी। क्वेश्चन नंबर है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ भाई। वेरी गुड, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही जा रहे हो, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ आंसर सबसे पहले काफी बच्चों के करेक्ट आए, बिल्कुल सही। तो यहाँ बात करें ये क्या प्रोवाइड करता है भाई, इसका फंक्शन की बात करें तो ये प्रोवाइड करता है, बिल्कुल सही बोल रहे हो, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखना इसे, तब आंसर करना, पॉलिनेशन से रिलेटेड है। यहाँ पे ध्यान दो तो P1 किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, देखो P1 में यहाँ पे ही सेल्फ पॉलिनेशन होता नजर आ रहा है। P2 देख लो कि प्लांट बॉडी सेम है लेकिन एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे पॉलिनेशन हो रहा है। और P3 क्या है कि प्लांट बॉडी ही बदल गई, एक दूसरा प्लांट और एक दूसरा प्लांट। तो बताओ क्या कहलाएगा, P1 को क्या बोलोगे जहां पे सेल्फ पॉलिनेशन हो रहा है, P2 जहां प्लांट बॉडी सेम है लेकिन फ्लावर अलग अलग है, और P3 क्या कहलाएगा। ऑप्शन देख लो और आंसर कर दो। ए दे रखा है इन्होंने ओलोगैमी है, कैस्मोगैमी, P3 cleistogamy बोल रहे हैं। बी दे रखा है ऑटोगैमी, P2 है जीनोगैमी, P3 है जिटेनोगैमी। सी दे रखा है P1 बोल रहे हैं ऑटोगैमी, P2 को बोल रहे हैं जिटोनोगैमी एंड P3 है जीनोगैमी। और डी देख लो, P1 को जिटेनोगैमी बोल रहे हैं, P2 ओलोगैमी है and P3 autogamy. Correct answer क्या होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का?
बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही जा रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट जा रहे हो, बहुत अच्छा भाई, पढ़ाई लिखाई शुरू कर दी है, देखते हैं आपका रिजल्ट कैसा रहेगा, आपका एग्जाम कैसा आएगा। बिल्कुल सही आंसर करें तो बिल्कुल सही बोल रहे हो। यहाँ पे अगर आप देखो कि पी वन में कि फ्लावर सेम है, वही पॉलिनेशन होता नजर आ रहा है, ये कंडीशन कहलाती है हमारी ऑटोगेमी। ऑटोगेमी पी वन का ऑटोगेमी दो ऑप्शन में है, बी या सी होगा। फिर बात आती है पी टू पे। पी टू पे देखोगे तो प्लांट बॉडी सेम है, लेकिन एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे पॉलिनेशन हो रहा है by the help of insect, तो ये कंडीशन क्या कहलाती है हमारी जिटेनोगेमी। और जब प्लांट बॉडी ही बदल जाए तब हम क्या बोलते हैं, जीनोगेमी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ, आंसर करिएगा करेक्ट। क्वेश्चन है ग्रोथ ऑफ पार्ट एक्स is, बताओ भाई इस पार्ट एक्स की, ये जो पार्ट एक्स दे रखा है एक्चुअल में पॉलन ट्यूब के बारे में है, ये पार्ट एक्स जो है वो क्या है, पॉलन ट्यूब है। ये पूछ रहे हैं ये जो पॉलन ट्यूब है इसकी ग्रोथ किस तरीके की है, केमोट्रॉपिक है। ऑप्शन नंबर बी देख लो और option number C. I think आप लोग इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। यहाँ पे आपने पढ़ा होगा, ज्यादा डिटेल में नहीं आता इस टॉपिक के बारे में, जस्ट एक इंट्रोडक्शन दे रखा है जहां पर ये बात करते हैं कंपैटिबल प्रोटीन्स की। कंपैटिबल प्रोटीन्स की बात कहाँ करते हैं कि कौन सा पॉलन जो है स्टिग्मा पे जर्मिनेट होगा या नहीं होगा, तो वहां से आप इसका आंसर निकाल सकते हो। करेक्ट आंसर बताना भाई। वेरी गुड माधव, बिल्कुल माधव का आंसर करेक्ट है। Riya very good, Awasthi very good, Prince बहुत अच्छा, Saumya, Lakshya very good, Aastha, Ali, Asmita Yadav very good, बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हो। तो यहाँ पे बात करें तो ये कैसा मूवमेंट होता है, कीमोट्रोपिक, यानी कि केमिकल के रिस्पॉन्स में मूवमेंट जो है वो देखने को मिलता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है, डायरेक्ट एनसीईआरटी से है, करेक्ट आंसर करना। क्या बताना है आपको, यहाँ पे डिफरेंट पार्ट दे रखा है इन्होंने टिपिकल डाइकॉट एम्ब्रियो का, लेबल करना है कि ए क्या है, बी कौन सा पार्ट होगा और सी क्या है, करेक्ट लेबल करना है आपको। तो एक ऑप्शन में दे रखा है इन्होंने, ऑप्शन नंबर वन में plumule, cotyledons and radicle, B दे रहे हैं रेडिकल, कोटालिडन्स, प्लूम्यूल, सी है cotyledon, plumule and radicle and D है यहाँ cotyledon, radicle and plumule. Correct answer करना। डाइकॉट एम्ब्रियो है, डायग्राम देख लो, करेक्ट आंसर करेंगे सभी बच्चे और जितने प्रेजेंट है भाई सेशन को लाइक करेंगे सभी। करेक्ट आंसर करिएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। डायग्राम आपके सामने है, डाइकॉट एम्ब्रियो का है, एक पार्ट क्या होगा, बी पार्ट क्या होगा, सी क्या होगा, करेक्ट बताना है। बिल्कुल करेक्ट, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही जा रहे हैं। सी की बात करें तो सी होगा हमारा रेडिकल, बी की बात करें तो ये कोटालिडन है और ए क्या होगा हमारा प्लूम्यूल। अच्छा ये वाला पार्ट अगर पूछें कि ये वाला पार्ट क्या है तो क्या बोलोगे इसे, आपने आंसर बिल्कुल करेक्ट किया। ये जो रेडिकल की कवरिंग है ये क्या कहलाती है, इसे क्या बोलेंगे, इसे लेबल कर देते हैं डी। बताओ ये डी क्या होगा, आपको बताना है ये डी क्या होगा। क्वेश्चन है अगला, यहाँ आपको बताना है डी क्या होगा। बताओ भाई, आपने आंसर बिल्कुल सही करा, थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज है, डायग्राम से रिलेटेड है, डी पार्ट बता दो क्या होगा। देखते हैं कितने बच्चों ने यहाँ पे अंदाजे से आंसर किया है और एक्चुअल में कितनों को पता है। Very good Prince, good Mitali, Awasthi, very good, very good Raj Thakur, बिल्कुल करेक्ट। ये क्या है, रूट कैप है, बिल्कुल सही आंसर किया आपने। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, ध्यान से देखना और तभी आंसर करना। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या दे रखा है आपको, टीएस दे रखा है ह्यूमन ओवरी का, आपको ले बताना है ए से लेकर एफ तक आइडेंटिफाई करना है, यानी कि यहाँ आपको बताना है कि ये ई क्या है, बी, ए, सी, डी और एफ। बताओ भाई, करेक्ट सीक्वेंस बताना है, करेक्ट बताना है आपको किसे रिप्रेजेंट कर रहा है। ह्यूमन ओवरी का दे रखा है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए में देखें तो ये ए की क्या बात कर रहे हैं, सेकेंडरी फॉलिकल है। बी में देखें ए को क्या बोल रहे हैं, टर्शरी फॉलिकल है विद एंट्रियम। और सी की देखें तो सी बोल रहा है ए को ग्राफियन फॉलिकल, और डी देखें तो डी क्या बोल रहा है, ग्राफियन फॉलिकल ए को। करेक्ट आंसर बता दो भाई क्वेश्चन नंबर नाइन का, ध्यान से देख लो। लास्ट वाले क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था भाई, आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर करा। यहाँ पर बात करें, आंसर बताया तो है कि यार डायरेक्ट देख लो भाई, सी रेडिकल है, बी कोटालिडन है और ए प्लूम्यूल है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंसर करिए भाई क्वेश्चन नंबर नाइन का, क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर करेंगे, देख लो आराम से तब आंसर करना। यहाँ पर अगर हम बात करें ई बी ए सी, अगर आप ध्यान दें ज्यादा किसी को याद ना हो तो आप कैसे जा सकते हो कि भाई सी यहाँ ओवम था। देख लो ऐसा कोई ऑप्शन है जहां आपको सी ओवम दिख रहा है, तो यहाँ बात करें हर जगह सी ओवम ही दे रखा है। अब बताओ कैसे करोगे। डी का अगर किसी को याद हो, डी क्या होता था, कॉर्पस ल्यूटियम होता था। D corpus luteum option number A में है, बी एलिमिनेट हो जाएगा, सी एलिमिनेट हो जाएगा और डी में दे रखा है। तो बताओ भाई क्या होगा करेक्ट आंसर। बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हो आप लोग, बिल्कुल सही बोल रहे हो। बी की बात करें तो बी क्या है, टर्जरी फॉलिकल है, उसके अंदर आर्ट्रियम है। सी ओवम हो गया। ए की बात करें तो हमारी ग्राफियन फॉलिकल है ए। ई की अगर हम बात करें तो प्राइमरी फॉलिकल है और एफ अगर याद हो तो कॉर्पस एल्बिकन्स बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वेरी गुड, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ, काफी इजी सवाल है। यहाँ आपको दे रखा है इन्होंने ओवेरियन हार्मोन्स लेवल दे रखे हैं। बताओ यहाँ पे वन जो है ये कौन सा हार्मोन बता रहा है और सेकंड वाला कौन सा बता रहा है। अगर किसी को याद हो मेंस्ट्रुअल साइकिल में एक हार्मोन ऐसा आता था जो दो बार पीक लेता था, है ना, जो दो बार पीक अटेन करता था। तो अगर किसी को उसका नाम याद होगा, यहाँ पे देखो दो बार पीक अटेन हो रही है तो वो बिल्कुल करेक्ट आंसर कर जाएगा। दो बार पीक अटेन करने वाला हार्मोन कौन सा है और बाकी उसके साथ कौन सा होता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर मिल जाएगा आपको इसका डायरेक्टली अगर किसी को याद हो। करेक्ट आंसर करिएगा, करेक्ट आंसर ओवेरियन हार्मोन बोल रहे हैं, ओवेरियन हार्मोन बोल रहे हैं। क्वेश्चन देख लो, ओवेरियन हार्मोन, ओवरी से बनने वाले हार्मोन। क्वेश्चन पढ़ लो सारे, आंसर एक लाइन में गलत करने शुरू कर दिए। ओवेरियन हार्मोन बोल रहे हैं भाई। गुड, एक बच्चे का करेक्ट है, गुड अंजलि। ओवेरियन हार्मोन का लेवल पूछ रहे हैं भाई, ओवेरियन हार्मोन है, ध्यान से देख लो, ओवेरियन हार्मोन है। ओवरी कौन से हार्मोन बनाती है, ओवरी कौन से हार्मोन बनाती है उन्हीं के बारे में है। प्रोजेस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन, कौन सा भाई, ओवरी कौन से बनाती है? बिल्कुल मिताली वेरी गुड, माधव बिल्कुल correct, very good Riya. Question ध्यान से देखा करो, ओवेरियन हार्मोन पूछ रहा है तो ओवरी क्या बनाती है भाई, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोजन। अब मैंने आपको बोल दिया कि एक हार्मोन ऐसा है जो दो बार पीक अटेन करता है, आप लोग जानते होंगे दो बार पीक अटेन करने वाला एस्ट्रोजन होता है और दूसरा इसके साथ प्रोजेस्ट्रोजन होता है। तो correct answer option number D होगा। एक लाइन में आंसर गलत करने शुरू कर देते हो, एक ने सी बोल दिया तो सभी उसी लाइन में लग जाएंगे। Question number eleven, hope clear होगा, ऑप्शंस वगैरह क्लियर होंगे आपको, ध्यान से देख लो, करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। कंट्रासेप्टिव मेथड्स दे रखे हैं आपको, आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। ए फिगर देख लो किसे रिप्रेजेंट करेगा, बी किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, सी किसे रिप्रेजेंट कर रहा है और डी किसे रिप्रेजेंट कर रहा है। करेक्ट आंसर कर दो डायरेक्ट, बिल्कुल डायरेक्ट करेक्ट आंसर कर दो, यहाँ कुछ सोचने समझने वाला नहीं है, करेक्ट आंसर करना है आपको, बिल्कुल करेक्ट आंसर। ध्यान से देख लो क्वेश्चन नंबर इलेवन पे हम, काफी इजी क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर देखते हैं कितने बच्चे करेंगे, बिल्कुल correct answer. Very good Aastha, very good Lipika, Navya, Prince, बताओ भाई करेक्ट आंसर। अली क्वेश्चन देख लो एक बार, very good K R, very good very good, बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हो। तो अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर ए किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, मेल कॉन्डम को रिप्रेजेंट कर रहा है, बी रिप्रेजेंट कर रहा है इम्प्लांट को, सी रिप्रेजेंट कर रहा है कॉपर टी को और डी रिप्रेजेंट कर रहा है फीमेल कॉन्डम को। बिल्कुल correct answer option number D बिल्कुल करेक्ट होगा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आंसर कर दो भाई, इसमें कुछ सोचने समझने वाला नहीं है, डायरेक्ट एनसीईआरटी है। डायग्राम देखो और बताओ क्या है ये। ऑप्शन ए दे रखा है ovarian cancer, uterine cancer, tubectomy, vasectomy. Correct answer देख लो, कौन सा रिप्रोडक्टिव सिस्टम है? बिल्कुल सही, फर्स्ट और सेकंड डायग्राम से पता चल गया, काफी इजी था वो क्वेश्चन। करेक्ट आंसर करिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे है, डायरेक्ट आंसर करना है आपको, डायरेक्ट आंसर करना है, करेक्ट आंसर करना है। बहुत इजी है, बहुत इजी। यहाँ देख लो कौन सा दे रखा है, या मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट दे रखा है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जा रहे हो। क्या कहलाएगा ये? वेसेक्टमी आपको नजर आ रहा है, वास डिफरेंस को कट कर कर टाई किया हुआ है, वेसेक्टमी है ये। नेक्स्ट चलते हैं, बताओ भाई इनमें से कौन सा टेस्ट क्रॉस है? देखते हैं कितने बच्चे करेक्ट आंसर करेंगे। टेस्ट क्रॉस कौन सा है? ऑप्शन ए में क्या दे रखा है? यहाँ W W capital W capital W, B दे रखा है capital W small W capital W small W, C है यहाँ small W small W small W small W and D है यहाँ capital W small W and यहाँ दोनों दे रखे हैं स्मॉल डब्ल्यू। करेक्ट आंसर कौन सा टेस्ट क्रॉस है? काफी इजी क्वेश्चन, डायरेक्ट एनसीईआरटी, यहाँ बच्चों से गलती नहीं होनी चाहिए। करेक्ट आंसर करेंगे सभी बच्चे, यहाँ कोई गलती ना करे, बहुत इजी सवाल है। वेरी गुड, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बिल्कुल। Question number thirteen, very good Lipika, Lakshya, Riya, K R अलग ही दुनिया में हो, बिल्कुल करेक्ट। मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही बोल रहे हो, बिल्कुल करेक्ट बोल रहे हो। टेस्ट क्रॉस की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। रिसेसिव पेरेंट का क्रॉस क्रॉस दिखा रखा है इन्होंने यहाँ कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू से। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, डायग्राम देख लो फिर आंसर करना है आपने। डायग्राम आपको समझ आ गया होगा, सिकल सेल एनीमिया का दे रखा है। क्वेश्चन है आपके पास, the shape of RBC under oxygen tension in given situation become, यानी कि जब ऑक्सीजन जो है कम हो जाती है तो कैसी सिचुएशंस होती है, आरबीसी की शेप कैसी हो जाती है? Biconcave disc like, elongated and curved, C दे रखा है सर्कुलर एंड डी है spherical. Correct answer question number fourteen, sickle cell anaemia से रिलेटेड क्वेश्चन है। वो बोल रहे हैं the shape of RBC under oxygen tension, किस तरीके की शेप हो जाती है? करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर बताओ, करेक्ट आंसर ध्यान से देखना, ध्यान से, वो शेप पूछ रहा है आरबीसी की ऑक्सीजन टेंशन वाली कंडीशन में। Good Prince, Imtiaz, very good Elon Musk, very good Shivani, Anil, Imtiaz, good Pandit, वेरी गुड, बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हो, बिल्कुल करेक्ट। सिकल सेल एनीमिया में होता क्या है कि अगर ऑक्सीजन टेंशन वाली कंडीशन आती है तो एलोंगेटेड और कर्व्ड हो जाती है आरबीसी की शेप। नेक्स्ट चलते हैं, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और मुझे यहाँ देखना है कि कितने बच्चे जो हैं डिटेल में ढंग से पढ़ते हैं और करेक्ट आंसर करेंगे। अब यहाँ आपको बताना है, क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन फिगर दे रखी है इन्होंने, यहाँ आपको बताना है के क्या होगा और इन्होंने पूछ रखा है एल क्या होगा, बताओ भाई, और एम और एन, बताओ भाई ये चारों चीज क्या होगी, क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। ध्यान से देख लो, यहाँ पर आपको दिख जाएगा, सेलेक्ट करना है आपको, करेक्ट ऑप्शन बताना है के एल एम एन से। देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। किन्हें पता है कि फाइव प्राइम एंड कब बोलना है, किन्हें पता है कि थ्री प्राइम एंड कब है, कब हाइड्रोजन बॉन्ड है, कब उनके बीच में एडेनिन लग रहा है, यहाँ पर डीऑक्सीराइबोज शुगर है, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड क्या है, जिन्हें पता है वो आंसर करेंगे इसका बिल्कुल करेक्ट। देख लो भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत इजी क्वेश्चन, करेक्ट आंसर देखते हैं कितने बच्चे बताएँगे आप में से बिल्कुल करेक्ट आंसर। टाइम ले लो, सोच लो, करेक्ट करना है आंसर, करेक्ट आंसर करना है, करेक्ट आंसर। के देख लो, के है, थ्री प्राइम एंड है या फाइव है। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है, यहाँ गुड, एक बच्चे का आंसर करेक्ट है, एक बच्चे का आंसर करेक्ट है, वेरी गुड, दो, दो बच्चों के आंसर करेक्ट, तीन, चार, ठीक है भाई, आता है आप लोगों को, ठीक है, आता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हैं कुछ बच्चे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है। अब देख लो कैसे, तो यहाँ ध्यान दो, यहाँ पे ध्यान देना, सबसे पहले किसे पूछ रहे हैं भाई, के के बारे में पूछ रहे हैं ना, के किधर रिप्रेजेंट हो रहा है, ये देखो क्या लगा दिख रहा है, फॉस्फेट। तो जहाँ पे फॉस्फेट एंड होगा वो क्या कहलाता है हमारा, फाइव प्राइम एंड। इसके बाद एल क्या है, नजर आ रहा होगा आपको, नाइट्रोजनस बेसिस के बीच में बॉन्डिंग है, तो हमेशा कौन सा बॉन्ड बनता है, हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है, ये भी बात ठीक है। अब यहाँ देखो एम दे रखा है, एम यानी कि यहाँ नाइट्रोजनस बेसिस है। अब यहाँ ये, यहाँ देख लो दो ऑप्शन सेलेक्ट हो गए हमारे, एलिमिनेट हो गए, दोनों जगह एडेनिन दे रखा है, तो ये मान लिया ये क्या है, एडेनिन है। इसके बाद एन, आपको समझ आ रहा है कि ये डीएनए है और डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शुगर होती है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। डायग्राम देख लो, डबल हेलिक्स मॉडल दे रखा है वॉटसन और क्रिक का 1953 का। मेजरमेंट्स बताने हैं कि ए, यहाँ पे बात करें तो ए कितना है, बी कितना है? और ध्यान से देखो तो ये सी के बारे में भी पूछ रहे हैं, यानी कि डायमीटर भी पूछ रहे हैं आपसे डबल हेलिक्स का। करेक्ट आंसर बताइएगा। टाइम ले लो आराम से। ऑप्शन ए में क्या दे रखा है? ए के बारे में बोल रहे हैं 3.4 नैनोमीटर, बी है 0.34 नैनोमीटर, सी है यहाँ 2 नैनोमीटर। ऑप्शन नंबर बी में ए को बोल रहे हैं 34 नैनोमीटर, बी है 3.4 नैनोमीटर, सी दे रखा है 20 नैनोमीटर। ऑप्शन सी देख लो 3.4 एंगस्ट्रॉम, 0, 0.34 एंगस्ट्रॉम, 20 एंगस्ट्रॉम। डी दे रखा है three thirty four angstrom, 3.4 angstrom and C है यहाँ 2 एंगस्ट्रॉम। करेक्ट आंसर करिएगा। गुड, बिल्कुल करेक्ट, वेरी गुड प्रिंस, बहुत अच्छा, गुड लिपिका, वेरी गुड। और बच्चे बताइए भाई, करेक्ट आंसर करना है, करेक्ट आंसर क्या होगा? और सेशन को लाइक कर दो, जितने भी प्रेजेंट हैं उतने यहाँ लाइक्स नहीं है जितने बच्चे प्रेजेंट होते हैं। Very good Ali, very good, बहुत अच्छा सौम्या, एलॉन मस्क, बहुत करेक्ट आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल सही जा रहे हो। यहाँ पर अगर हम बात करें तो ए क्या है, ध्यान से देख लो, पिच लेंथ पूछ रहा है, कितनी होती है, 3.4 नैनोमीटर। बी है दो बेस पेयर के बीच का कितना होगा, zero point zero point three four nanometre. Option ये जो सी दे रखा है इसे याद रखना, डायमीटर ये होता है 2 नैनोमीटर, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। डायग्राम आपके सामने है, करेक्ट आंसर कर दो। ए बी सी क्या है, ध्यान से देख लो। ए किसे बोल रहे हैं, सी किसे बोल रहे हैं और बी किसे बोल रहे हैं। तो I think आप इसका आंसर कर देंगे। ए की बात करें तो आपको समझ आ रहा होगा, ए क्या दे रखा है इन्होंने, हिस्टोन ऑक्टामर, हिस्टोन ऑक्टामर दे रखा है। चलो एक तो मिल गया आपको, ए दे रखा है इन्होंने हिस्टोन ऑक्टामर, तो ऑप्शन नंबर हम डी और ए निकाल सकते हैं। बाकी आंसर कर दो, डायरेक्ट बता दिया, करेक्ट आंसर कर दो। क्वेश्चन आपको समझ आ गया है, आपको ए बी सी बताना है, बिल्कुल सही जा रहे हो। स्टोन ऑक्टामर दे रखा है। बी देखो इस ऑक्टामर के ऊपर क्या लिपटा हुआ नजर आ रहा है, जो थ्रेड सा नजर आ रहा है, ये क्या है, ये जो है ये हमारा डीएनए होगा। और यहाँ अगर हम सी की बात करें तो सी क्या होता है हमारा, एच वन हिस्टोन होता है। तो बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल सही आंसर, मैक्सिमम बच्चों के बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। ध्यान से आंसर करना है इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन दे रखा है आपको, the process of transcription in bacteria है। यहां बताना है ए क्या होगा, बी क्या होगा और सी क्या होगा। आज ए, बी और सी के बीच में ही सारे क्वेश्चंस घूम रहे हैं, ध्यान से आंसर करना। यहाँ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये प्रोसेस जो है एंड है, प्रोसेस जो है टर्मिनेट हो चुका है। तो टर्मिनेशन के टाइम पे क्या होता है बताओ भाई, ट्रांसक्रिप्शन में बी सी ए क्या होगा?
आंसर करना है, करेक्ट आंसर देखते हैं कितने बच्चे करेंगे। बिल्कुल ध्यान दे लो, प्रोसेस क्या बोल रहा है, ट्रांसक्रिप्शन। तो डीएनए वाले ऑप्शन तो अपने आप ही एलिमिनेट हो गए। अब बचा ऑप्शन नंबर बी होगा या ऑप्शन नंबर सी होगा। तो ए की बात करें बिल्कुल करेक्ट, ए हो जाएगा हमारा आरएनए। बी की बात करें तो आरएनए पॉलीमरेज हो जाएगा। अब यहाँ देखो सी प्रोसेस जो है टर्मिनेट हो रहा है, रो फैक्टर टर्मिनेट करवाता है या सिग्मा करवाता है? तो बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हो, रो फैक्टर टर्मिनेट कराता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट चलते हैं, ध्यान से देख के आंसर करना। क्वेश्चन है हमारे पास 19। क्वेश्चन में आपको बताना है, यहाँ पर भी फिर आपको ए बताना है। देख लो 5 प्राइम एंड बोल रहे हैं ए की तरफ, फिर आपको बी बताना है, सी क्या होगा और डी क्या होगा। डी है हमारा 3 प्राइम एंड की तरफ। यहाँ देख लो कहाँ पर मिथाइलेटेड कैप लगेगी, कहाँ पर पॉली एडेनिन टेल लगेगी। जिसे ये बात पता है वो इसका आंसर कर जाएँगे, जिसे ये बात पता है वो इसका आंसर कर जाएँगे। बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट। ध्यान से देख लो, option A B C D दे रखा है। गुड, बताओ भाई किस कितने बच्चे करेक्ट आंसर करेंगे यहाँ पे? करेक्ट आंसर करना है आपने, बिल्कुल correct answer. Good, rho factor होता है, बिल्कुल सही। सेशन को लाइक कर दो जितने भी प्रेजेंट हो यहाँ, और इसका करेक्ट आंसर कर दो, इसका करेक्ट आंसर कर दो। करेक्ट आंसर ध्यान से देख लो क्या बोल रहे हो आप लोग। यहाँ कोडिंग और नॉन कोडिंग रीजन में फर्क कर लो भाई, बी क्या होगा और सी क्या होगा। करेक्ट आंसर, अरे डिफरेंस कर लो भाई, डिफरेंस कर लो। यहाँ बी, बी को क्या बोल रहे हैं, कोडिंग रीजन। बी को तो ये दिखा रखा है ना, ये वाला पार्ट बी है और ये पूरे वाले पार्ट को सी बोल रहे हैं। बताओ करेक्ट आंसर। अच्छा, सभी एक लाइन में आंसर करना शुरू हो चुके हैं, तो अब करेक्ट आंसर मुश्किल ही आएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? करेक्ट आंसर है option number C, option number C correct है। खुद देख लो भाई, यहाँ पर बात करें 5 प्राइम एंड की तरफ तो मिथाइलेटेड कैप होगी। अब यहाँ देखो कैप लगने के बाद ये जो छोटा सा रीजन आपको नजर आ रहा है, ये छोटा सा रीजन ये क्या है, ये वो रीजन है जो ट्रांसक्राइब, यहाँ पर ये रीजन है जो कैसा रह जाता है, नॉन कोडिंग रीजन रह जाता है। और इतना बड़ा जो सी दिख रहा है वो कोडिंग रीजन है आपका। और इसके बारे में लास्ट क्या है, डी वाला 3 प्राइम एंड पे पॉली एडेनिन टेल, तो सी इसका करेक्ट आंसर होगा। एक बारी में आंसर गलत करने शुरू कर देते हैं। बताओ भाई, क्वेश्चन नंबर 20 एवोल्यूशन से लिया गया सवाल, देखते हैं कितने बच्चे करेक्ट आंसर करेंगे यहाँ पर। यहाँ आपको बताना है कि फिगर एक्स क्या है, वाई क्या है और जेड क्या है। करेक्ट आंसर कर दो। आपके सामने option A B C D दे रखे हैं, देखते हैं कितने बच्चे अच्छे से पहचान सकते हैं, कितने ने ढंग से पढ़ा है। आंसर करो भाई और सेशन को लाइक भी करो।
बताओ बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? देख लो आराम से, डायग्राम देख लो और इजी आंसर करो, ऑप्शंस पढ़ लो, आराम से आंसर करना है। बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे है हम। वेरी गुड, अच्छा दिख रहा है, अच्छा ठीक है, करेक्ट आंसर बिल्कुल सही। काफी इजी क्वेश्चंस होते हैं, एक बार अगर देख लिए तो बिल्कुल करेक्ट आंसर जाते हैं इन क्वेश्चंस के। ऐसे क्वेश्चन स्किप मत करना कभी भी। बिल्कुल सही, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ। बता दो भाई, आपकी एनसीईआरटी सही है, डायग्राम देख के बताओ। They are homologous organs, they are homologous structure, they are vestigial structure, they are analogous structure, और डी है they have nothing to do with each other, किसी से कोई लेना देना नहीं है। करेक्ट आंसर कर दो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे है। देख लो स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चर्स देख लो, होमोलोगस स्ट्रक्चर है, वेस्टिजियल स्ट्रक्चर है, एनालोगस स्ट्रक्चर है, या फिर they have nothing to do with each other. Correct answer, correct answer करेंगे सभी और सेशन को लाइक करेंगे। वेरी गुड, बिल्कुल करेक्ट बोल रहे हो। यहाँ अगर आप देखोगे तो बिल्कुल सही, यहाँ पर Imtiaz, Prince, good, Riya, Anisha, Elon Musk, Devanshi, very good, Ali Khan, Lakshya, Nikita, Nikita answer गलत है, कोई बात नहीं, पता नहीं था, पर ऐसे क्वेश्चंस का ध्यान रखा करो, बहुत इजी होते हैं और नंबर यहाँ से मिलते जरूर हैं। करेक्ट आंसर कर रहे हो तो देख के ही समझ आ रहा है भाई ये होमोलोगस ऑर्गन है, ओरिजिन देखोगे तो सेम है, काम इनके अलग अलग है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। हार्डी वेनबर्ग दे रखा है इन्होंने यहाँ पे। बताओ भाई ए बी सी क्या होगा? बताओ यहाँ पे इन्होंने ए पूछा है कि आप ए को क्या बोलोगे, बी क्या होगा और सी क्या होगा। करेक्ट आंसर करना है। ऑप्शन देख लो, ए के लिए बात कर रहे हैं कि ये डायरेक्शनल है, बी स्टेबलाइजिंग है, सी डिस्ट्रक्टिव है। ऑप्शन बी दे रखा है ए स्टेबलाइजिंग है, बी डायरेक्शनल है, सी डिस्ट्रक्टिव है। ऑप्शन सी में ए को बोल रहे हैं डिस्ट्रक्टिव, बी है स्टेबलाइजिंग, सी है डायरेक्शनल। ऑप्शन नंबर डी में ए डायरेक्शनल है, बी डिस्ट्रक्टिव है और सी स्टेबलाइजिंग। करेक्ट आंसर कर दो, डायरेक्ट देख के ही समझ आ जाएगा, काफी इजी है। बताओ भाई करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा? देखते हैं कितने बच्चे करेक्ट आंसर कर रहे हैं। क्वेश्चन देख लो एक बार आराम से, विकास एक बार क्वेश्चन देख लो फिर आंसर करना। डायरेक्शनल कब होगा और कब ये स्टेबलाइजिंग होगा, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल सही जा रहे हो, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सेशन को लाइक कर दें। और आज बहुत कम बच्चे हैं, आप लोगों ने अपने फ्रेंड्स के साथ इसे बिल्कुल भी शेयर नहीं करा। इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन, मैं चाह रही थी ऐसी क्लास काफी चले।
और आप लोगों का रिस्पॉन्स कोई खास नहीं है यहाँ पे। करेक्ट, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो, बिल्कुल सही जा रहे हो। तो यहाँ अगर आप ए को देखोगे तो ए क्या है हमारा? स्टेबलाइजिंग। बी की तरफ देखोगे तो बी क्या है, एक तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि डायरेक्शनल। और सी देखोगे तो सी क्या है, डिस्ट्रक्टिव। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आंसर करना भाई। यहाँ पे देख लो, एक्सपेरिमेंट दे रखा है। एक्सपेरिमेंट से आपको यहाँ बताना है in the given figure the strength of linkage will be higher in. Option A दे रखा है DNA is genetic material which is passed from virus to bacteria. C option number B है only DNA not the protein code entered the bacteria cell. C है यहाँ both A and B and option D है neither A nor B. Correct answer क्या हो जाएगा? यहाँ पे ध्यान से पढ़ना, डीएनए क्या है, जेनेटिक मटेरियल जो कहाँ वायरस से बैक्टीरिया जाता है। बी बोल रहे हैं कि सिर्फ डीएनए है, प्रोटीन कोड नहीं है जो बैक्टीरियल सेल के अंदर एंटर करते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर बताएंगे सभी बच्चे। ऑप्शंस देख लो, ए बी सी डी में से कौन सा होगा करेक्ट आंसर। एक बच्चे का आंसर करेक्ट आया है यहाँ, एक बच्चे का आंसर करेक्ट है, एक बच्चे का आंसर करेक्ट है। और बाकी बताइए भाई। वेरी गुड भाई, ध्यान से आंसर करो, क्वेश्चन पढ़ लो। आपको स्टेटमेंट इसमें से कोई गलत लग रही है? आपको कोई स्टेटमेंट गलत लग रही है? यहाँ पर यही तो बात प्रूफ हुई थी कि डीएनए जो है जेनेटिक मटेरियल है और यही कहा जाता है which is passed from virus to bacteria. तो यहाँ पे भाई ये वायरस ही तो था जिसे बैक्टीरिया इन्फेक्ट करवाते थे, यही तो है। और दूसरा ऑप्शन क्या है, only DNA not the protein code entered bacteria cell. ये भी तो बात बिल्कुल सही है भाई। यहाँ पे सिर्फ डीएनए ही तो था जो एंटर मारता था बैक्टीरियल सेल के अंदर, प्रोटीन कोड तो जाता ही नहीं था। तो करेक्ट ऑप्शन, अब आंसर बदलने शुरू हो गए, खुद ध्यान नहीं देना है, अब आंसर बदलने शुरू हो गए। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24। डायग्राम देखो और बताओ यहाँ पे एक्स और वाई क्या है। स्पर्म का डायग्राम दे रखा है आपको, स्पर्म का डायग्राम है आपके पास, आपको करेक्ट आंसर करना है। ध्यान से आंसर करेंगे सभी। स्पर्म का डायग्राम है आपके पास, क्लियर होंगे आपको, ऑप्शंस वगैरह सारे नजर आ रहे हैं। देख लो भाई, स्पर्म का डायग्राम है, एक्स पूछ रहे हैं एक्स क्या होगा और वाई क्या होगा। ध्यान से देख लो, काफी इजी क्वेश्चन है, काफी इजी क्वेश्चन है और मैक्सिमम बच्चे यहाँ भी गलती करेंगे। एक ने अगर बोल दिया ना यहाँ पे answer D C B A है तो सारे उसी लाइन में आ जाएंगे कि हाँ यही होगा, बस एक बार नाम ले दिया अब तो यही आंसर होंगे।
करेक्ट आंसर करना। एक्स और वाई क्या है? एक्स और वाई क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया, एक्रोसोम और न्यूक्लियस। बताओ इन तीनों में से सेलेक्ट करना है आपको। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जा रहे हो। तो यहाँ एक्स की बात करें, एक्स क्या है भाई, आपको समझ आ रहा है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाद क्या है ये वाला स्ट्रक्चर, ये क्या है हमारा एक्रोसोम। और यहाँ पर ये जो मिडल पार्ट में लगे होते हैं ये होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलो भाई आंसर करो, देखते हैं कितने बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 25, डायग्राम आपकी एनसीईआरटी का है। म्यूल के बारे में बात कर रखी है यहाँ पर, थोड़ा सा आपको एडवांस जाना था, थोड़ा सा डिटेल में। तो बोल रहे हैं कि म्यूल जो है उसे प्रोड्यूस किया जाता है इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन करवा के। तो बताओ किसके बीच में करवाई जाती है। देख लो भाई, ऑप्शन ए हिसारडेल, मेरिनो रैम, और बी दे रखा है male donkey a and a mare, C है female donkey and a male horse, D है यहाँ merino ram and Bikaneri ewe. Correct answer देखते हैं कितने बच्चे करेक्ट आंसर करेंगे। गुड मॉर्निंग हिमांशी, आंसर करिए भाई। करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर देखते हैं कितने बच्चे आप में से बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। म्यूल कब बनाया जाता है, किनके बीच में यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन करवा के इसे प्रिपेयर करते हैं। Very good Prince, good Imtiaz, Anjali, Pratyaksha, very good, बिल्कुल correct, very good Riya, good Madhav, बिल्कुल सही बोल रहे हो। तो यहाँ पर अगर बात करें म्यूल बनाया जाता है मेल डोंकी और फीमेल हॉर्स के बीच में क्रॉस करवा के। चलो भाई next question, question number 26 है। आपको यहाँ सेलेक्ट करना है करेक्ट ऑप्शन। यहाँ देख लो, ए किस चीज का डायग्राम है, बी किस चीज का डायग्राम है और सी। देख लो, एक तरफ दे रखा है adeno virus, tobacco mosaic virus, bacteriophage. Correct answer कर देंगे। डायरेक्ट एनसीईआरटी से आपका क्वेश्चन है, डायरेक्ट एनसीईआरटी से क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर करिएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर करना, काफी अच्छा सवाल है। यहाँ पर एडिनो वायरस की बात करें तो ये रेस्पिरेटरी डिजीज कॉज करता है। देखते हैं कितने बच्चों ने ये बात पढ़ी हुई है। बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? करेक्ट आंसर की बात करें अगर हम, बिल्कुल करेक्ट आंसर बताओ भाई, correct correct answer, correct answer करिए, ध्यान से देख लो। Correct answer A B C D, बताओ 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 कौन सा होगा, ए बी सी डी में से कौन सा है करेक्ट आंसर बताइएगा। अच्छा, अब यहाँ पे फिर से एक लाइन लगनी शुरू हो गई है गलत आंसर की, सभी उसी में आंसर करेंगे, दिख नहीं रहा है।
अब नजर आ रहा हो, ऑप्शंस छुप जाएंगे, ज्यादा बड़ा होगा तो ये। करेक्ट आंसर बता दो भाई। बिल्कुल बी डी सी, कुछ तो होगा, कुछ तो होगा, कुछ तो होगा। यहाँ देखो, यहाँ पे ध्यान दो तो ये जो ऑप्शन सी, यहाँ पे सी डायग्राम दे रहे हैं, ये है एडिनो वायरस का, यानी कि सी का क्या हो जाएगा वन। ए दे रखा है इन्होंने बैक्टीरियोफेज का, यानी कि ए का क्या हो जाएगा थर्ड, ए का थर्ड, सी का वन, तो बी का क्या होगा भाई, डायरेक्ट टोबैको मोज़ेक वायरस। कहाँ दे रखा है ऐसा इन्होंने, ऑप्शन नंबर सी में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब आंसर ऑप्शन सी आने शुरू हो जाएंगे, अब तो आंसर निकल ही गया। क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर करना है, ध्यान से देख लो। यहाँ पे आपको दिखा रखा है, फिगर दिखा रखी है, आपको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो ए की बात करें, ये बोल रहे हैं फंगल कॉलोनी है, बी बैक्टीरियल कॉलोनी है। बी ऑप्शन में बोल रहे हैं ए को वायरल कॉलोनी है, बी को बैक्टीरियल कॉलोनी बोल रहे हैं। सी में ए को बोल रहे हैं बैक्टीरियल कॉलोनी एंड बी है यहाँ वायरल कॉलोनी। डी में बोल रहे हैं, डी ऑप्शन में ए है यहाँ बैक्टीरियल कॉलोनी और बी है फंगल कॉलोनी। डायरेक्ट एनसीईआरटी का है। मयंक इस क्वेश्चन का आंसर कर दो, बताओ भाई करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर करिए, करेक्ट आंसर। अच्छा बिल्कुल सही आंसर आ रहे हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ये क्या थी, बैक्टीरियल कॉलोनी थी और बी हमारा फंगल कॉलोनी था। वेरी गुड अली, अली बिल्कुल correct, Himanshi very good, Riya, Elon Musk, Mayank, Divyanshi, काफी बच्चों के करेक्ट हैं। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 आंसर करिएगा। क्वेश्चन नंबर 28 का ध्यान से देख लो, क्या दे रखा है आपको। The given figure represent a typical biogas plant, select correct option for A B C. आपको बताना है ऑप्शन ए बी सी। तो यहाँ ए की बात करें, ए को क्या बोल रहे हैं, is the inlet for cattle dung. B की बात करें, बी को क्या बोल रहे हैं, ऑप्शन नंबर बी में बात कर रहे हैं ये सी की, C is outlet for release of biogas. अच्छा, और सी है ऑप्शन बी की बात कर रहे हैं, B is a chamber which contain left over slurry, और डी है all of these. Correct answer करना, देखते हैं कितने बच्चे क्वेश्चन नंबर 28 का बिल्कुल करेक्ट आंसर करेंगे। ध्यान से देख लो, यहाँ पे यहाँ इन्होंने गलत ऑप्शंस भी दे रखे हैं, तो ऐसा मत करना, ऑल ऑफ these करना शुरू कर दो। और यही हो रहा है यहाँ पे, ऑल ऑफ these वाले ही नजर आ रहे हैं।
Good Mayank, very good Mayank. Mayank का आंसर बिल्कुल करेक्ट है भाई। ध्यान से देखो तो ये सी की बात कर रहा है, सी को क्या बोल रहा है, ये आउटलेट है रिलीज ऑफ बायोगैस, पर बायोगैस तो यहाँ से रिलीज होती है तो बी होना चाहिए। बी के बारे में क्या बोल रहा है, कंटेन लेफ्ट ओवर स्लरी, ये तो काम यहाँ होता है ना, सी में बचा हुआ जा, जाता है स्लरी। ए की बात करें तो ए बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर ए करेक्ट होगा। ध्यान से ऑप्शंस भी नहीं देखते हो आप लोग, बस ऑल ऑफ these लिखा होता है तो आंसर करते चले जाओ कि वही होगा। पता नहीं कितने क्वेश्चन गलत करके आओगे ऐसे एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 29 पे आते हैं, ध्यान से देख लो, एनसीईआरटी का डायग्राम है। क्या पूछ रहा है, identify the enzyme involve in step 1 and 2, यानी कि यहाँ पे देखो स्टेप 1 में कौन से एंजाइम लगे होंगे, ध्यान से देखो यहाँ पे जो एंजाइम लगा होगा स्टेप 1 में वो क्या कर रहा है, वो यहाँ पे स्ट्रैंड्स क्रिएट कर रहा है, ठीक है, यानी कि कट कर रहा है। और यहाँ सेकंड में देखोगे तो सेकंड स्टेप में क्या है, ये जो कटे हुए स्ट्रैंड्स है ये आपस में जुड़ रहे हैं, तो काटने और जोड़ने वाला एंजाइम देख लो कहाँ पेयर अप है, Eco R I DNA ligase है, हिंद सेकंड डीएनए लाइगेज है, Eco R I Hind second है, या फिर रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंड एक्सोन्यूक्लिएज। बताओ करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 29 है, डायरेक्ट आंसर करना है आप लोगों ने, देखते हैं कितने बच्चे इसका करेक्ट आंसर करेंगे। ध्यान से देख लो, जोड़ने और काटने का काम हो रहा है, एक जगह कट रहा है स्ट्रैंड, दूसरी जगह जोड़ा जा रहा है। एक बच्चे का आंसर करेक्ट है, करेक्ट आंसर देख लो, करेक्ट आंसर बिल्कुल सही। तो करेक्ट ऑप्शन की बात करें, इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारे पास, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इको आर आई की बात करें तो इको आर आई यहाँ पे स्ट्रैंड्स को कट करता है और डीएनए लाइगेज इन्हें जोड़ता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ, ये भी इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, आंसर करना, ऑप्शंस देख लो। यहाँ क्वेश्चन है, आपको आइडेंटिफाई करना है A B C D in a flow chart given below that represent the process of recombinant DNA technology. हाँ भाई बताओ, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे देखते हैं कितने बच्चे बताएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर। ऑप्शंस पढ़ लो, आराम से आंसर करना, रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी है, आराम से आंसर करो, देख लो, इजी है काफी क्वेश्चन, करेक्ट आंसर होना चाहिए बिल्कुल इसका। करेक्ट आंसर विजिबल है आपको, क्लियरली नजर आ रहा होगा, मैं साइड हो गई हूँ ताकि आपको ऑप्शंस क्लियर नजर आए, आराम से पढ़ लो, आंसर कर दो फिर। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है यहाँ पे। यहाँ पे एंजाइम्स की बात करें तो वो एंजाइम यहाँ पर जो फॉरेन डीएनए को कट करने के लिए लगाते हैं वही लगाते हैं वेक्टर को कट करने के लिए, ताकि सेम टाइप का स्ट्रैंड बने और इजीली उसे जोड़ा जा सके। तो अब देख लो ए और बी की बात करें तो कटिंग का काम हो रहा है, दोनों तरफ क्या लगेगा भाई, एंडोन्यूक्लियस लगेगा, दोनों तरफ बीच में से कट रहा है ना, एक्सो तो लगेगा नहीं, तो ऑप्शन ए कहाँ से हो जाएगा, ऑप्शन ए नहीं होगा, ऑप्शन ए नहीं होगा। करेक्ट आंसर बताओ, करेक्ट आंसर यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस लगेगा। इसके बाद सी में आपको क्या देखने को मिल रहा है कि ये जो प्लाज्मिड था, इस प्लाज्मिड से हमारा फॉरेन डीएनए जुड़ रहा है। जोड़ने का काम कौन करता है? डीएनए लाइगेज करता है। और ये जो तैयार हुआ रिकॉम्बिनेंट आगे सेल्स में भेजा जा रहा है और ये प्रोसेस क्या कहलाता है हमारा? वेरी गुड, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर कर रहे हो। इसका करेक्ट आंसर होगा option number B, option number B. Very good Harsh, very good Prince, Elon Musk, Riya, Vikas. Vikas answer गलत है, काफी बच्चों के करेक्ट हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 31 देख लो, क्वेश्चन पढ़ लेना। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है select the incorrect statement regarding this. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, इनकरेक्ट बतानी है। देख लो भाई, यहाँ पे आपको इलेक्ट्रोफोरेसिस का दे रखा है। ऑप्शन ए क्या है, स्टेटमेंट 1 है It represents a typical agarose gel electrophoresis in which lane 1 contain undigested DNA. Second statement है select DNA bands are formed at A and largest band are formed at B. Incorrect बतानी है, इस चीज का ध्यान रखना। इनकरेक्ट बतानी है आपको, यहाँ पे आपको इनकरेक्ट बतानी है, उसके अकॉर्डिंग आंसर करेंगे सभी। इनकरेक्ट का ध्यान रखना, इनकरेक्ट बतानी है, इनकरेक्ट के अकॉर्डिंग आंसर करना है आपको। और थर्ड है statement the separated DNA fragment can be visualise after staining in the visible light. Fourth है the separation of DNA band are cut out from the agarose gel and extracted from the gel piece. This step is known as elution. बताओ भाई ए बी सी डी कौन सी दो स्टेटमेंट ऐसी हैं जो गलत है? बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो, बिल्कुल सही, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यानी कि यहाँ पे बात करें तो ये जो स्टेटमेंट थी smallest band formed at A, यहाँ दिख रहा है कहाँ बनते हैं स्मॉलेस्ट, बी की तरफ बनते हैं। दूसरा, ऐसे ही विजिबल लाइट में नजर नहीं आ जाते, यहाँ पे यूवी लाइट लगती है। क्वेश्चन नंबर 32 देख लो भाई, यहाँ पे P B R three two two दे रखा है इन्होंने, करेक्ट आंसर कर दो। यहाँ बता दो ए क्या है, ए बी सी डी पूछ रहे हैं, ए डी सी और बी। यहाँ पे अगर आपको याद हो, यहाँ जब सेलेक्टेबल मार्कर के तौर पे इस्तेमाल करते थे तो सी यहाँ पे टेट्रासाइक्लिन के सामने कौन आता था भाई, एम्फीसलिन रेजिस्टेंट आता था। एम्फीसलिन रेजिस्टेंट का जीन है सी, तो यहाँ ऑप्शन हमारे बी और सी तो ऐसे ही एलिमिनेट हो गए। डी की बात करें तो डी पे आता है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। अब आपको बताना है कि यहाँ ए, यहाँ पर ए जो है ये क्या है, इको आर आई है या फिर ये हिंद वन है। करेक्ट आंसर करिएगा, ऑप्शन नंबर ए या फिर डी करेक्ट। देख लो, आराम से देख लो, इजीली आंसर करना। ऑप्शन बी और सी की बात करें तो एलिमिनेट है ये।
करेक्ट आंसर करेंगे, बिल्कुल करेक्ट। अमनदीप रस्तोगी, ध्यान से पढ़ लो। करेक्ट आंसर करिएगा भाई, क्या होगा करेक्ट आंसर? चलिए देखते हैं करेक्ट आंसर। बिल्कुल सही आंसर करा है कुछ बच्चों ने, ऑप्शन नंबर डी होगा। यहाँ पर ए रिप्रेजेंट करता है इको आर आई को और बी रिप्रेजेंट करता है बाम एच वन को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टी थ्री आ गया है। डायग्राम है, डायरेक्ट आंसर कर दो इसका। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन हमने कल भी किया था। इजीली देके बता दो option A B C D में से कौन सा किसे रिप्रेजेंट कर रहा है। ए डायग्राम किसका है और बी डायग्राम किसका है। आंसर करेंगे सभी। और बहुत इजी क्वेश्चन है ये, बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर करिएगा, क्या होगा correct answer? Option A B C D में से डायग्राम देख लो, डायग्राम देख लो भाई। मैं साइड हो गई हूँ, आपको ऑप्शंस क्लियर नजर आने चाहिए। बताओ करेक्ट आंसर। यहाँ आंसर आने शुरू हो गए हैं, बिल्कुल सही जा रहे हो, कुछ बच्चों के आंसर करेक्ट हैं। तो यहाँ पे बात करें किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ option number C. Option number C देख लो, सी किसे रिप्रेजेंट कर रहा है और कौन से की बात चल रही है यहाँ। नेक्स्ट चलते हैं, ये क्वेश्चन हो चुका है और डायरेक्ट आंसर कर दो। I think यहाँ कुछ गलती नहीं होनी चाहिए। क्वेश्चन है आपके सामने, यहाँ बताना है which of the following genes were introduced in cotton to protect it from cotton bollworm. कौन से जीन लगाए गए थे ताकि बचाया जा सके कॉटन बुलवॉर्म से? तो क्राई सेकेंड एसी था, क्राई वन ए बी, या फिर बी टी ए सी या B T A B. C की बात करें, क्राई वन ए सी था, क्राई सेकेंड ए बी या फिर N I F genes. Correct answer करिएगा, करेक्ट आंसर करिएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? डायरेक्ट आपके सामने है, क्वेश्चन है आपके सामने। क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन देख लो भाई, क्वेश्चन क्या है आपके सामने? क्वेश्चन है genes were introduced in cotton to protect it from cotton bollworm. Very good, maximum बच्चे बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C. Cry one A C और क्राई सेकेंड ए बी क्या है, जो कॉटन बुलवॉर्म से प्रोटेक्ट करने वाले जीन्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है identify product A in given figure. यहाँ पे ये बता रहे हैं, आपको बताना है मैच्योर इंसुलिन और ये अलग जो हुई है लंबी से ही आपको दिख रही होगी पॉलीपेप्टाइड चेन। ये पॉलीपेप्टाइड चेन ए है, पॉलीपेप्टाइड चेन बी है, पॉलीपेप्टाइड चेन सी है या none of these. Correct answer करिएगा। मैच्योर इंसुलिन के बाद ध्यान रखो कौन सी पॉलीपेप्टाइड अलग होती है।
बिल्कुल एक बच्चे का आंसर, देखते हैं कितने बच्चे इसका करेक्ट आंसर करेंगे। करेक्ट आंसर चाहिए भाई, बिल्कुल करेक्ट आंसर करना। और सेशन को लाइक कर दो। और मुझे ये बताओ इस तरीके के सेशन और होने चाहिए या फिर जो हमारे क्वेश्चंस चल रहे थे उसी तरीके के करें। I think काफी सारे डायग्राम कवर हो गए हैं, एक या दो क्लासेस और होंगी जहां एनसीईआरटी के डायग्राम कवर हो जाएंगे। बिल्कुल सही करेक्ट आंसर कर रहे हो। मेच्योर इंसुलिन की बात की जाए तो यहाँ पर ए और बी पॉलीपेप्टाइड चेन है और सी वाली जो है वो अलग हो जाती है, तो correct answer option number C. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36। टाइम ले लेना, आराम से पढ़ लो तब आंसर करना है इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन है in given figure identify temperate forest. देख लो भाई आपको टेम्परेट फॉरेस्ट बताना है इसमें एंड कॉर्निफेरस फॉरेस्ट बताना है। From the marking A and F select the correct option. देख लो यहाँ पे कौन सा है ऑप्शन जो दे रखे हैं ए से लेकर एफ तक में, कौन सा या टेम्परेट फॉरेस्ट बता रहा है आपको और कौन सा कॉर्निफेरस बता रहा है। ठीक है, मिक्सचर ही करवाएंगे। यहाँ देख लो option A B C D में से ए बी है, बी डी, डी ई या फिर सी एंड एफ। ओके, मैं इनका केस बेस्ड भी क्वेश्चन होंगे, बिल्कुल सही बोल रहे हो। और बताओ भाई, स्टेटमेंट बेस्ड भी ठीक है, हर टाइप का क्वेश्चन करवा दिया जाएगा। फिजिक्स पढ़ा दो, अच्छा अभी तक फिजिक्स की तैयारी नहीं हुई है क्या? फिजिक्स पढ़ा दो। बिल्कुल, अब जो आपको पीपीटी बन के आएगी उसमें जो लेक्चर्स होंगे वीडियो लेक्चर, वहां पे मैं कोशिश करूंगी कि आपको हर टाइप का क्वेश्चन मिल जाए, बिल्कुल ध्यान से। चलो भाई आंसर कर दो। अच्छा आप सभी के आंसर आने शुरू हो गए डी और ई। मेरे ख्याल एनसीईआरटी खुल गई होगी। एनसीईआरटी खुल गई भाई, एनसीईआरटी खुलने के बाद आंसर हुआ होगा इसका, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे बात करें तो डी और ई करेक्ट हो जाएगा। चलो भाई क्वेश्चन नंबर 37, ये तो डायग्राम ही है, ग्राफ दे रखा था आपकी बुक में। बताओ यहाँ पे कौन सा किसे रिप्रेजेंट कर रहा है, इंटरनल और एक्सटर्नल लेवल के बीच का है। यहाँ पर आपको बताना है वन क्या है, सेकंड और थर्ड। बताओ भाई, कन्फर्मर्स, रेगुलेटर्स या पार्शियल रेगुलेटर्स, कौन सा क्या होगा? ठीक है प्रिंस, असर्शन रीजन भी होंगे। जब दिमाग के अंदर जाता है तो उसको वहां पे रोक के रखना है ताकि उससे रिलेटेड क्वेश्चन गलत ना हो। आंसर करना है, या बारिश हो रही है, बारिश का मौसम है, बारिश तो होगी। करेक्ट आंसर करिए।
अच्छा ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहे हो, मैक्सिमम बच्चों के करेक्ट आंसर है, बिल्कुल करेक्ट जा रहे हो, ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन कल था एक कोई, आपको आंसर करना है यहाँ पे, which does the shape of given age pyramid reflect about the growth status of population. देख लो भाई, ए दे रखा है, बी है, सी है, बता दो कौन सा स्टेबल है, कौन सा एक्सपेंडिंग है और कौन सा डिक्लाइन है। करेक्ट आंसर करना, काफी इजी क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर करना है आपको क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का करेक्ट आंसर करेंगे सभी बच्चे, ध्यान से देख लो कौन सा आपको एक्सपेंडिंग नजर आ रहा है, कौन सा स्टेबल है, यहाँ कौन सा डिक्लाइनिंग है। होप आपको करेक्ट आंसर मिल गया होगा। काफी इजी क्वेश्चन था ये, काफी इजी क्वेश्चन था, बिल्कुल आंसर आने शुरू हो गए, बिल्कुल सही, बिल्कुल करेक्ट जा रहे हो, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो। तो अगर हम ए की बात करें, ए कैसा है हमारा एक्सपेंडिंग, बी की बात करें, बी हमारा स्टेबल है और सी में आप देख रहे होंगे यहाँ पर, यहाँ सबसे ज्यादा रिप्रोडक्टिव है, पोस्ट वाले भी कम है और प्री रिप्रोडक्टिव भी कम है, यानी कि ये कैसा है डिक्लाइनिंग, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, पढ़ के आंसर करना है इसका। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आपको पढ़ के आंसर करना है, ध्यान से देख लो। The given figure represent different factor affecting population density. यहाँ आप जानते हैं इन्होंने डिफरेंट फैक्टर दे रखे हैं, आपको यहाँ सेलेक्ट करना है इनकरेक्ट, इनकरेक्ट सेलेक्ट करना है। ऑप्शन देख लो, ऑप्शन ए में बोल रहे हैं B and D are most influential factor under normal condition while I and E become important in special condition. ठीक है भाई ये बात। ऑप्शन बी दे रखा है ना, new habitat just being colonised, I become more important than B. C दे रखा है B and I causes positive change in N, and option D है I is generally equal to E, यानी कि देख लो भाई करेक्ट ऑप्शन आपको बताना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। क्वेश्चन पढ़ लो, इनकरेक्ट बतानी है, काफी इजी सवाल है। देखते हैं कितने बच्चे जो हैं इस पे भी गलती करेंगे, ऐसे क्वेश्चन पे भी कौन गलती कर सकता है भाई, पॉपुलेशन से रिलेटेड है। अच्छा ऐसे क्वेश्चन पे गलती होगी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, correct answer, very good very good. थोड़ा सा दिमाग लगाया, थोड़ा सा दिमाग लगाया और बिल्कुल करेक्ट आंसर पे आए हैं सभी बच्चे, बिल्कुल सही बोल रहे हो। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि आई और ई इक्वल होगा, भाई ये इक्वल नहीं होता, आप नहीं बता सकते कितने आ रहे हैं और कितने जा रहे हैं। चलो भाई क्वेश्चन नंबर फोर्टी, ध्यान से देख लो, ये ग्राफ आपके में अलग अलग दे रखे हैं। यहाँ पे क्या पूछ रहा है? Study the population growth curve in the given graph and select incorrect option. आपको यहाँ इनकरेक्ट ऑप्शन बताना है। इनकरेक्ट देख लो, एक तरफ आपको जे शेप ग्राफ है, कब आपको आ, कब आता है आपको पता होना चाहिए। एक दे रखा है इन्होंने बी यानी कि एस शेप यानी कि सिग्मोइड ग्राफ है। आप बता दो इनमें से given option A B C D है, इनकरेक्ट सेलेक्ट कर लो। इनकरेक्ट सेलेक्ट करना है, इनकरेक्ट देखना है कितने बच्चे करेक्ट आंसर करेंगे। इनकरेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करनी है, आंसर करिएगा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, और इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी होगी। क्या सेलेक्ट करना है आपको यहाँ? इनकरेक्ट ऑप्शन बताना है, इनकरेक्ट ऑप्शन, इसका ध्यान रखना। इनकरेक्ट ऑप्शन 50 क्वेश्चंस है, 40 पे है, 10 सवाल और रह गए हैं, जल्दी खत्म कर देंगे भाई। चलो आंसर कर दो। अच्छा मैक्सिमम बच्चे आंसर कर रहे हैं, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई? Option number C. Exponential growth curve की बात करें, is considered as more realistic than logistic curve, ये बात जो है गलत है। Question number 41, question number 41, I think ये आपकी एनसीईआरटी में नहीं है, इसका आंसर मैं ही कर दूंगी। यहाँ पे आपको पाई डायग्राम दे रखा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है different component of the soil. तो यहाँ पे पी क्यू आर की बात करें तो सेलेक्ट करना है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर देख लो, पी की बात करें तो ये क्या है? मिनरल सॉल्ट है। ऑप्शन क्यू है यहाँ वाटर, और यहाँ आर क्या है? आर यहाँ है बायोटा। ध्यान रखना इसका, वैसे इस तरीके के क्वेश्चन नहीं आते, बट इन केस एक क्वेश्चन आपको फर्स्ट जाए इस तरीके का तो पता होना चाहिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ। आंसर करना है, ये डायग्राम एनसीईआरटी से है, इसका आंसर आप खुद ही करेंगे, इसका आंसर आप खुद ही करेंगे। क्वेश्चन क्या है? Given pie diagram represent the proportionate number of species of major group of invertebrate, identify group A and B. A और बी बताना है। और यहाँ देख लो अदर एनिमल ग्रुप क्रस्टेशियंस, तो आपको याद आ रहा है ये किससे रिलेटेड था? इनवर्टिब्रेट का है। और इनवर्टिब्रेट में सबसे ज्यादा कौन होते हैं भाई? सबसे ज्यादा इंसेक्ट। देख लो कहाँ ए इंसेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए है और सी है। अब बता दो करेक्ट, ऑप्शन नंबर ए है या फिर ऑप्शन नंबर सी है। ध्यान देना इनवर्टिब्रेट पूछ रहे हैं। Very good Elon Musk, Ankit Pandey correct answer. और बच्चे बताइए, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हो, बिल्कुल सही जा रहे हो। और बी की बात करें तो ये क्या है? मोलेस्कस को रिप्रेजेंट करता है।
Next question, question number 43। यहाँ पे इन्होंने क्या दे रखा है, given pie diagram represent the proportionate number of species of major taxa of vertebrate, identify group A and B. आपको ग्रुप ए और बी के बारे में बताना है और किससे रिलेटेड है, वर्टिब्रेट से रिलेटेड है। तो बताओ ए और बी क्या होगा। यहाँ पे बात करें तो आपको पता होना चाहिए ए क्या है भाई, बहुत सारी फिशेस के लिए है। ए हमारा फिश हो गया और बी से क्या हो जाएगा, बर्ड हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर बिल्कुल बताओ, करेक्ट आंसर क्या होगा। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है हमारे पास 44। ध्यान से पढ़ लो क्वेश्चन और तब आंसर करना है। क्वेश्चन है identify the group of organism marked A and B in the given pie diagram representing the proportionate number of species of major taxa of plant. बताओ भाई यहाँ पर ए और बी किसे रिप्रेजेंट करेगा। ए ब्रायोफाइटा बोल रहे हैं, बी जिम्नोस्पर्म, तो यहाँ जिम्नोस्पर्म वाले ऑप्शन आप वैसे ही एलिमिनेट कर दोगे क्योंकि इसकी बात यहाँ नहीं हुई थी। ए और बी पूछ रहा है, आपको पता है इनमें जिम्नोस्पर्म नहीं है ए और बी में। ऑप्शन सी है, ए बोल रहे हैं फंजाई, बी बोल रहे हैं एंजियोस्पर्म, डी है एल्गी एंड बी है यहाँ angiosperm. Correct answer question number 44 का क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 44 का करेक्ट आंसर करेंगे सभी बच्चे, ध्यान से आंसर करना। गुड, काफी बच्चे बिल्कुल करेक्ट कर रहे हो, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही जा रहे हो। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C. A represent कर रहा है यहाँ फंजाई को और बी है यहाँ एंजियोस्पर्म। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 45। ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन नंबर 45 को। क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पे, क्वेश्चन क्या है, refer the given figure representing different zones of biosphere reserve. कल एक क्वेश्चन था उसी को उसी से रिलेटेड है और थोड़ा डिटेल में है। आपको क्या करना है, choose the correct answer as per statement given below. आपको करेक्ट आंसर चूज करना है जो स्टेटमेंट दे रखी है। यहाँ पे देखो तो स्टेटमेंट 1 क्या है, limited human activities allowed such as for research and education. Second है and active cooperation occur between reserve management and local people for activity like cropping and settlement. And third है नो ह्यूमन एक्टिविटीज अलाउडेड। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये जो इंटरनल रीजन है जिसे ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो यहाँ बात करें यहाँ पर कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं की जाती। ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं है, यानी कि ए किसका हो जाएगा, थर्ड वाली स्टेटमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है।
अब ऐसा कहाँ दे रखा है? ऑप्शन नंबर बी है या फिर ऑप्शन नंबर डी है। अब यहाँ पे ध्यान रखना, एक जोन ऐसा है यहाँ पर जहाँ पर लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड है। बताओ भाई करेक्ट आंसर क्या होगा फिर? ऑप्शन नंबर बी होगा या ऑप्शन नंबर सी होगा? बिल्कुल करेक्ट, मैक्सिमम बच्चे बिल्कुल सही जा रहे हो, बिल्कुल सही बोल रहे हो। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Option number B, यानी कि यहाँ अगर हम बात करें स्टेटमेंट सेकंड जो है हमारे पास, ये सेकंड स्टेटमेंट थी, ये किसे रिप्रेजेंट कर रही है? यहाँ पे स्टेटमेंट सेकंड रिप्रेजेंट कर रही है सी को, यानी कि इस रीजन को स्टेटमेंट सेकंड, यानी कि ये ऐसा एरिया है जहाँ पर कॉपरेशन होता है रिजर्व मैनेजमेंट और लोकल पीपल्स का। और यहाँ हम बी की बात करें तो ये ऐसी लोकेशन है जहाँ पर कुछ ही एक्टिविटीज जो हैं अलाउडेड हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46, करेक्ट आंसर करेंगे। होप आपको क्लियर होगा, ये क्वेश्चन क्लियर है, पूरा नजर आ रहा है, क्वेश्चन पूरा नजर आ रहा है। करेक्ट आंसर करना है, क्वेश्चन पूरा नजर आना चाहिए भाई, बता देना ऑप्शंस क्लियर दिख रहे हैं या नहीं। तो आपको क्या करना है, डायग्राम दे रखे हैं, A B C D select करना है, A B C D select करना है। डायग्राम है ये इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का, जिसका हम इस्तेमाल करते हैं हवा को साफ करने के लिए। तो बताओ यहाँ पे ए बी सी डी किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? करेक्ट आंसर करेंगे सभी बच्चे, ध्यान से देख लो, टाइम ले लो। ऑप्शंस क्लियर है? ऑप्शंस ब्लर है ये क्वेश्चन, क्वेश्चन ब्लर है ये, क्लियर है ये क्वेश्चन आपको? ऑप्शंस क्लियर है इसके? करेक्ट आंसर नहीं बेटा, ये यूजी के लिए है, यूजी के लिए है ये CUET की क्लासेस। चलो भाई आंसर आने शुरू हो गए हैं, यानी कि क्वेश्चन क्लियर है, क्वेश्चन क्लियर है आपको। ध्यान से देखो, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर दे रखा है, इसका करेक्ट आंसर अगर हम देखें तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ ऑप्शन नंबर डी। ध्यान से देखो ऑप्शन नंबर डी। ए की बात करें तो ये किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? पॉजिटिवली चार्ज वायर को। ऑप्शन नंबर ए रिप्रेजेंट कर रहा है या पॉजिटिवली चार्ज वायर्स को। बी की बात करें तो डिस्चार्ज कोरोना है। सी की बात करें तो कलेक्शन प्लेट है। और यहाँ डी दे रखा है इन्होंने positively charge dust particle. Correct answer इसका ऑप्शन नंबर डी है।
नेगेटिवली चार्ज वायर्स। चलो भाई next question, question number 47। यहाँ आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, ध्यान से देख के आंसर करना। फिगर है यहाँ पर बायो मैग्निफिकेशन दे रखा है इन्होंने डीडी का in an aquatic food chain. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है। स्टेटमेंट क्या है? ऑप्शन ए दे रखा है इन्होंने, when agriculture fields are sprayed with DDT it is carried by run of water into nearby aquatic bodies. B है river water may have a very low concentration of DDT but the carnivorous fish is that river may contain high concentration of DDT which is still suitable for consumption by human being. C है यहाँ increased concentration of DDT in birds affect calcium metabolism due to which eggshell become thin and break before maturity. And D है none of these. Correct answer, correct answer, correct answer बता दो भाई क्या होगा। क्वेश्चन नंबर 47 का करेक्ट आंसर बोलेंगे। करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ बात करें आपको दिख गया होगा यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई। ये बोल रहे हैं suitable for consumption of human beings. DDT की कंसंट्रेशन बढ़ने के बाद भी कैसे सुटेबल होगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पे पी क्यू आर एस बताना है और देख के समझ गए होंगे ग्लोबल वार्मिंग का दे रखा है green houses gases of to total global warming. तो 60% की बात करें, आप सभी जानते हैं सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड, 60% कार्बन डाइऑक्साइड, पी हो गया कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि ए और बी हटा दिया। अब देखते हैं 20% की बात करें तो 20% यहाँ क्या था भाई, 20% था यहाँ पर मीथेन, 20% यहाँ मीथेन है। आर है यहाँ 14% दे रखा है इन्होंने, आर यहाँ हो जाएगा हमारा 14% में, 14% आर हो जाएगा हमारा यहाँ क्लोरोफ्लोरोकार्बन। और 6% की बात करें तो ये एन टू ओ है। तो कहाँ दे रखा है करेक्ट ऑप्शन? पी की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड है, एस की बात करें तो मीथेन है, क्यू की बात करेंगे तो क्यू क्या है हमारे पास एन टू ओ है, और आर की बात करें तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन। बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 49 डायरेक्ट आंसर कर दो देख के, काफी इजी क्वेश्चन है, इसका शायद आपको नहीं पता होगा। यहाँ पर ए डायग्राम जो है ये आपके एनसीईआरटी से नहीं है। तो यहाँ क्वेश्चन है the given figures represent two devices A and B used to control air pollution, identify them and select the correct answer. तो यहाँ अगर आप देखो तो ए को बोलते हैं भाई बैग फिलर और बी को बता दो बी क्या बोलोगे। ए तो आपको मिल गया बैग फिलर है यानी कि बी और सी एलिमिनेट। अब बताओ ये स्क्रबर है या साइक्लोन सेपरेटर है, ये एनसीईआरटी का है, ये आपको पता होगा। इसका करेक्ट आंसर कर दो क्या होगा, करेक्ट आंसर करेंगे सभी इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 49 है, एक क्वेश्चन और रह गया इस क्लास का, बताओ भाई।
तो यहाँ पर बात करें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कोई नहीं इसका आंसर बोल रहा है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ये किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? स्क्रबर को। तो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50, ध्यान से देख लो, डायग्राम के बिना भी आंसर कर दोगे। In a figure anatropous ovule given below, choose the correct option for the characteristic distribution of cell within typical embryo sac. तो बताना है यहाँ पर आपको करेक्ट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सेल का। तो यहाँ बात करें number of cells at chalazal end, chalazal end की तरफ क्या होता था भाई? एंटीपोडल सेल्स कितनी होती थी? तीन होती हैं। अगला दे रखा है number of cells at micropylar end, micropylar end की तरफ बात करें दो सिनर्जिड और एक सेल, यानी कि ये भी कितनी होती है? तीन। अब है number of nuclei left in central cell, number of nuclei आप जानते हैं दो हैं, तो करेक्ट आंसर 332, बिल्कुल सही करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी। तो बिल्कुल सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और इसी के साथ आज हमारी क्लास यहीं कंप्लीट होती है। हमने डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन कवर किए आज की क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में आपको मिक्स क्वेश्चन मिलेंगे। और इसी तरीके की वीडियोस के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से LearnKaro the Live Learning App। यहाँ आपको फ्री और पेड बैचेस दोनों मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ हमारा telegram channel Gokul with Gokul Chhabra के नाम से जरूर ज्वाइन कर लेना। डेली क्लासेस का लाइव अपडेट, लाइव क्लासेस का अपडेट, आपके एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सब यहीं पे प्रोवाइड की जाती है। और जिन भी बच्चों का कोई डाउट हो, कोई क्वारी हो, six three nine seven double six double two one two पे कॉल या मैसेज करके आप अपना डाउट या प्रॉब्लम ले सकते हैं। और इसी के साथ जिन बच्चों को लाइव क्लासेस की पीडीएफ चाहिए उन्हें क्या करना है, उन्हें डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से LearnKaro the Live Learning App। यहाँ जैसे ही आप डाउनलोड करोगे, डाउनलोड करके स्टोर सेक्शन में जाओगे, स्टोर सेक्शन में जाते ही आपको एक फ्री कंटेंट करके दिखेगा, जहां सिर्फ एक रुपए का आपको कोर्स परचेज करना है। और इसके बाद आपको यहाँ डेली लाइव क्लासेस जो हैं वो उसके पीडीएफ मिलने लगेंगे। तो hope you like it, thank you very much. और यहाँ कमेंट्स में बता देना 50 में से कितनों के कितने करेक्ट हुए।